अस्सलाम वालेकुम जी। सो डेवलपर्स के साथ एक और चीज़ शेयर करना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है and that is the design specifications. और design specifications के लिए you just have to click on a single button और उसके बाद वो लिंक आप उस डेवलपर के साथ जो आपके साथ काम कर रहा है वो शेयर कर सकते हैं। ठीक है, सो इस पर हम क्लिक करते हैं और इसको यहाँ से करते हैं शेयर। यहाँ से व्यू सेटिंग्स के अंदर जाके हमने डिज़ाइन रिव्यू पहले सेव किया था, तो हम यहाँ से सेलेक्ट करते हैं development और इसके बाद हम इस लिंक को अपडेट कर देते हैं। ठीक है जी। So it will take some time और उसके बाद आप वो लिंक डेवलपर के साथ शेयर कर सकते हैं। इसके लिए पहले और भी बहुत सारे प्लगइन्स यूज़ हो रहे थे और आप मज़ीद प्लगइन प्लगइन्स भी यूज़ कर सकते हैं। फॉर एग्ज़ाम्पल आप वेबसाइट डिज़ाइन कर रहे हैं और डिज़ाइन की specifications आप डेवलपर के साथ शेयर करना चाह रहे हैं तो आपको Adobe XD के अंदर बहुत सारे प्लगइन्स मिलेंगे uh, जो आपको H T M L C S S code भी जनरेट करके दे सकते हैं। सो, उसके लिए आपको थोड़ी सी रिसर्च करनी पड़ेगी and you will get a lot of plugins for this specific purpose. ठीक है, तो it it is taking some time to generating in generating the link. तो जैसे ही ये लिंक जनरेट होता है तो इसके बाद हम जाके देखते हैं कि डिज़ाइन रिव्यू और design specifications दोनों में क्या डिफरेंस है। तो इसने यहाँ पे लिंक जनरेट कर दिया, लिंक कॉपी करते हैं, गूगल क्रोम में जाते हैं और यहाँ पे जाके जी लिंक पेस्ट करते हैं। सो, अब एक ही लिंक पे दो तरह के आ, आपको व्यूज़ नज़र आएंगे। एक है कि डिज़ाइन रिव्यू, अगर आप गौर से देखें तो आपको ऊपर लिंक के अंदर एक यहाँ पे वर्ड नज़र आएगा adobe dot com slash view. ठीक है, आ, लेकिन आपने दोनों लिंक जनरेट किए हैं इसी फ्लो के। तो अगर आप राइट साइड पे देखें तो आपको यहाँ पे दो टैब्स नज़र आएंगे, एक है कमेंट्स का और एक है कोड के आपको जो सिंबल्स नज़र आ रहे हैं कि व्यू specifications. तो मैं सिंपल इस पर क्लिक कर रहा हूँ और यहाँ पे आपको कुछ इंटरेस्टिंग डिटेल्स नज़र आना शुरू हो गई हैं। तो ये आपको एक ओवरऑल व्यू दे रहा है कि इस पूरे design के अंदर करेक्टर स्टाइल्स कौन कौन से यूज़ हो रहे हैं, ठीक है, कलर्स कौन कौन से यूज़ हो रहे हैं। तो इसके ऊपर मैं होवर करूँ और वो मुझे उसके ऊपर एक हाईलाइट करके दिखा रहा है। इसके अलावा स्क्रीन साइजेस कौन कौन से इस्तेमाल हो रहे हैं और बाकी इंटरेक्शन कौन सी है, क्योंकि हमने इसमें एक इंटरेक्शन ऐड की हुई है। जब वो रजिस्टर पे क्लिक करेगा तो वो उसको नेक्स्ट स्क्रीन पे मूव करेगा।
ठीक है जी, तो यहाँ से अगर हम नेक्स्ट स्क्रीन पे मूव करते हैं तो कुछ इसकी स्पेसिफिकेशंस आ जाएंगी और आप इंडिविजुअल एलिमेंट की स्पेसिफिकेशंस भी देख सकते हैं। जैसा कि इस बटन पे क्लिक करते हैं और राइट साइड और लेफ़्ट साइड से जो मार्जिन है वो क्योंकि हमने 24 सेट किया था तो वो उसको बता रहा है दिस इज़ 24 पिक्सल्स। इसके अलावा और मज़ीद आपको कुछ डिटेल्स यहाँ पे नज़र आएंगी। ठीक है जी, जो कलर हमने असाइन किया हुआ दैट इज़ हंड्रेड परसेंट ओपैक। और इसके अलावा जो उसके कॉर्नर्स राउंडेड हैं वो कितने डीपी राउंड किए हुए हैं दैट इज़ फोर डीपी। और इसके अलावा जी और मज़ीद इसकी यहाँ पे डायमेंशंस नज़र आ रही हैं, दैट इज़ द विड्थ इसकी 364 डीपी है, हाइट इसकी 56 डीपी है। इसके अलावा जब हम इस टेक्स्ट पे क्लिक करते हैं तो टेक्स्ट के हमें डिफरेंट स्टाइल्स भी बताएगा, दैट इज़ कि इसका जो लेयर का नाम है इस एसेट का that is the main heading. Roboto हमने फॉन्ट यूज़ किया है, उसका स्टाइल बोल्ड है, साइज़ 45 है और between the character spacing, between the lines, alignment इसकी और मज़ीद आपको यहाँ पे डिटेल्स नज़र आ रही हैं। ठीक है, तो एक और बेनिफिट भी है, जैसे कि डेवलपर्स हैं तो आ, यहाँ पे कुछ टेक्स्ट लिखा हुआ है और काफ़ी ज़्यादा डिटेल में टेक्स्ट है, तो अब एक डेवलपर इसी टेक्स्ट को कॉपी करना चाहता है तो बजाय कि वो दोबारा से लिखे, सो जस्ट गो देयर और इस पर क्लिक करें and the content has been copied, और वो इस कंटेंट को अपनी डेवलपमेंट में यूज़ कर सकता है। और इसके अलावा हमारे पास एक व्यू है जिसमें हमें हर स्क्रीन इंडिविजुअल नज़र आ रही है, और अगर आप ऊपर टॉप पे देखें तो यहाँ पे ग्रिड्स बनी हुई हैं। मैं इन ग्रिड्स पे क्लिक कर रहा हूँ तो यहाँ पे आपको ग्रिड्स के अंदर सारी की सारी स्क्रीन्स नज़र आएंगी। ठीक है, तो यहाँ पे आपको दोनों व्यूज़ नज़र आ रहे हैं, एक फ़्लो चार्ट है और एक ग्रिड्स व्यू है। तो आप यहाँ पे जाके सारी स्क्रीन्स देख सकते हैं और जिस स्क्रीन पे आप नेविगेट करना चाहते हैं सिंपल उस पर क्लिक करें और वो आपको वो स्क्रीन ओपन करके दिखा देगा। ठीक है जी, इसके अलावा दोबारा अगर आप वापस जाना चाहते हैं कमेंट सेक्शन में कमेंट्स कर सकते हैं, पिन्स को प्लेस कर सकते हैं। इसके अलावा कोडिंग सेक्शन में जाके आपको कुछ स्पेसिफिकेशंस मिलेंगी। तो यहाँ पे अगर आप आ, इसके ऊपर होवर करें कलर्स के ऊपर तो यहाँ से इसका हेक्स कोड भी हमें मिल जाता है और the developer can actually click on the colour to copy the hex code और वो एग्जैक्टली वही कोड यूज़ कर सकता है डेवलपमेंट के अंदर जाके। So these were the few things जो रेलेवेंट थी for generating the link for the development. So see you in the next lesson. Thank you so much.